कल दिल्ली में 503 केस थे और पिछले 24 घंटे में आज 523 केस हैं तो पिछले 24 घंटे में 20 नए कोरोना के केस आए हैं इन 20 में से 10 मरकज के हैं और बाकी 10 दूसरे हैं तो 523 टोटल केस जो दिल्ली में हैं उसमें मरकज के 330 केस हैं जो विदेशों से लॉट के आए थे और विदेशों से कोरोना लेके आए थे ऐसे 61 लोग हैं साथ लोगों की टोटल अभी तक मृत्ति हो गई है पिछले 24 घंटे में एक व्यक्ति की मृत्ति हो गई है 25 लोग ICU में हैं आठ लोग ventilator पे हैं बाकी लोगों की स्थिती स्टेबल है पिछले कुछ दिनों में शायद आप लोगों को ऐसा लगा होगा कि दिल्ली के अंदर केस बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं मैंने पिछले 2 दिन में भी कहा था कि एक कारण उसका है कि मरकज के केस बहुत तेजी से बढ़े जैसे 523 में से 330 केस तो मरकज के ही हैं मरकज के केस बहुत ज्यादा तेजी से बढ़े जिस वज़े से और दूसरा एक कारण है कि अब हमें टेस्टिंग किट मिल रही हैं तो हमने टेस्टिंग बहुत बढ़ा दिये पिछले कुछ दिनों में और हम चाहते हैं कि जो भी टेस्ट कर अदेट्स को इडेंटिफाई करके उनको कॉरिंटाइन या उनको आइसुलेट किया जा सके ताकि वो आगे लोगों को ना फैलाएं तो जितनी ज़्यादा हम टेस्टिंग करेंगे उतनी ज्यादा हम कोरोना को रोकने में कामयाब होंगे ये दूसरे देशों में भी जैसे स यही टेखनीक अपनाई थी कि ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा की थी अब दिली के अंदर भी हम खूब टेस्टिंग करने वाले हैं एक छोटा सा जैसे मैं अगर आकडा दूम तो 25 अपरेल के आसपास हमारे 100-800 डेली टेस्टिंग हो रही थी और उस से ज्यादा 1000 के करीब डेली टेस्टिंग हमारी पहुँंच रही है और इसको बाते आने वाले समय में बढ़ाते जाएंगे हमने एक लाख टेस्टिंग किट के ओर्डर दे दिये हैं शुकरवार को से 1 लाख टेस्टिंग किट आ जाएंगी तो उसके बाद हम बहुत बड़ लेवल पे हम टेस्टिंग कर सकते हैं। पिछले कल हम लोगों ने 6,90,000 लोगों को लंच कराया था और लगबग 6,94,000 लोगों को डिनर कराया था। मेरी आप सब लोगों को मेरा भरोसा है, विश्वास है कि एक भी आदमे को दिल्ली के अंदर हम भूखे नहीं सोने देंगे। हम लोग छेल, जैसे मैंने बताया, 6,90,000 लोगों को हमने लंच कराया और 6,94,000 लोगों को हमने डिनर कराया। लेकिन इसके अलावा मैं जानता हूँ कि बहुत सारे लोग समाज के अपने अपने स्तर के उपर खाने के पैकेट्स बाट रहे हैं, अपने अपने स्तर के उपर लोगों को खाना खिला रहे हैं, भूखों को खाना खिला रहे हैं, उन सब को मैं सलाम करना चाहता हूँ और इ व्यक्ति को 71 लाख लोगों को हर व्यक्ति को 7.5 किलो राशन मुफ्त दे रहे हैं। ऐसे बहुत सारे लोग है जिनके अश राशन काड़नी हैं लेकिन वो भी बहुत गरीब हैं। उनको भी अभी खाने की दिक्कत हो रही है, उन लोगों को कल से राशन मिलना चालू हो जाएगा, तो कल 421 स्कूलों से उनको राशन बटना चालू होगा, हमने 10 लाख लोगों को हर व्यक्ति को प्रती व्यक्ति को 5-5 किलो राशन दिया जाएगा, चार किलो गेहूं, एक किलो चावल, हमने सब के लिए राशन का इंतिजाम कर लिया, अभी शुरू में दस लाख लोगों के लिए इंतिजाम किया है, लेकिन अगर कम पढ़ गया, तो हम और भी राशन ले लेंगे केंदर सरकार से, इस मामले में हमें केंदर सरकार से पूरा सह योग मिल रहा है, मेरी आप सब लोगों से विंति ये है, सभी MLA, सभी MP, सभी counselors, वो लोग भी सुनिश्चित करें, कि भीड नहीं लगनी जाए है, अगर वहाँ भीड लग गई, तो सारा lockdown का असर खतम हो जाएगा, सोशल डिस्टेंसिंग मिंटीन करनी है, और आप को हाय त लाएंगे, राशन खतम भी हो गया, और राशन ले लेंगे हम केंदर सरकार से, आपको राशन जरूर देंगे, लेकिन कल से कृपया करके भीड मत कीजिएगा, 421 स्कूलों में कल से राशन बटने जा रहा है, अभी फिलहाल 10 लाख लोगों का इंतिजाम किया है, लेकिन और 10,000 पी-पी किट्स वो हमें एलोट किया है उन्होंने, इसके लिए हम केंदर सरकार का शुक्रियादा करते हैं, हमें उमीद है शायद ये पी-पी किट्स कल या परसों तक हमारे पास डिलिवर हो जाएंगी, और उसके बाद से दिल्ली में जो हमारे डॉक्टर्स हैं, उनकी सुरक्षा के लिए एक बहुत महतोपून कदम होगा, तो हम सब लोग मिलके इस लडाई से जूज रहे हैं, केंदर सरकार, दिल्ली सरकार, सभी दिल्ली के लोग, और मैं उमीद करता हूँ कि हम इस लडाई में जरूर कामयाब होंगे, आप स्वस्थ रहें, आपका पूरा परिवार स्वस्थ रहें, ऐसे मैं प्रभु से कामना करता हूँ, बहुत बहुत शुक्रियाँ